आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो दोस्तों आपका प्रश्न है H-स्पेक्ट्रम दर्शाता है। यहाँ पहले विकल्प में दिया है हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत, दूसरे विकल्प में दिया है विवर्तन, तीसरे विकल्प में दिया है ध्रुवण, चौथे विकल्प में दिया है क्वांटीकृत ऊर्जा स्तरों की उपस्थिति। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो दोस्तों हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम, H-स्पेक्ट्रम क्या है, इसे कहते हैं एच मतलब हाइड्रोजन परमाणु को व्यक्त कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो यानी हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम क्या होता है ये समझ लीजिए आप। तो स्पेक्ट्रम दोस्तों एक प्रकार से आपको ये बता रहा है कि विकिरण, ठीक है। तो स्पेक्ट्रम में, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में क्या होता है, ये क्या बताता है, क्या दर्शाता है, इसको समझिए। जैसे कि ये हमारा एक ऊर्जा स्तर, आप समझिए पहली कक्षा, ठीक है। ये हमारा दूसरा ऊर्जा स्तर अर्थात दूसरी कक्षा, ये हमारा तीसरा ऊर्जा स्तर अर्थात तीसरी कक्षा, फिर ये हमारा चौथा ऊर्जा स्तर। इस प्रकार से कई सारी एन कक्षाएँ या या एन ऊर्जा स्तर किसी भी परमाणु में हो सकते हैं। जो ऊर्जा स्तर हैं वो ही क्या है, कक्षाओं की संख्या को बताते हैं, ठीक है। यानी ऊर्जा स्तर और कक्षाएँ एक ही बात होती है, समझ में आया। तो ये हमारा एन बराबर वन अर्थात पहला ऊर्जा स्तर है, इसकी ऊर्जा कुछ ना कुछ होगी, अपनी E1 ऊर्जा हो गई, ठीक है। ये हमारा एन बराबर दो, तो इस ऊर्जा स्तर की ऊर्जा हमारी दो ई टू हो गई। ये हमारा एन बराबर तीन, तो इस ऊर्जा स्तर की ऊर्जा कितनी हो गई, ई थ्री हो गई, ठीक है। ये हमारा एन बराबर चार, तो इस ऊर्जा स्तर की ऊर्जा हमारी ई फोर हो गई। इस प्रकार से ऊर्जाएँ हैं इन ऊर्जा स्तरों की, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन हमारा यहाँ पर उपस्थित है पहले यहाँ पर, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन की इस समय ऊर्जा क्या है, ई वन है। इलेक्ट्रॉन की प्रारंभ में ऊर्जा क्या है, ई वन। अब अगर इसकी ऊर्जा ई टू होनी है, ठीक है, ई टू हो जाएगी, क्या होगा, कोई फोटोन आया, परमाणु से टकराया, परमाणु में इस इलेक्ट्रॉन ने ऊर्जा उसकी अवशोषित कर ली और इतनी अधिक ऊर्जा है कि ये जो इलेक्ट्रॉन है इसकी ऊर्जा जो दूसरा ऊर्जा स्तर है इसकी ऊर्जा के बराबर हो गई। यानी अब E1 जो है वो किसके बराबर हो गई दोस्तों, E1 का मान E2 पहुंच चुका है, ठीक है। जैसे E1 का मान प्रारंभ में पाँच है, अब जो फोटोन आया उससे इसने पाँच जूल और ऊर्जा ले ली और E2 का मान 10 था तो पाँच जूल और ऊर्जा मिल गई, तो अब जो इलेक्ट्रॉन है उसके पास 10 जूल ऊर्जा हो गई। यानी अब इलेक्ट्रॉन क्या होगा, इस वाले ऊर्जा स्तर में पहुंच जाएगा। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कुछ देर रहेगा, कुछ देर रहने के बाद क्या होता है, इलेक्ट्रॉन फिर से अपनी प्रारंभिक स्थिति में आ जाएगा, यानी प्रारंभिक कक्षा में आएगा। तो जब इलेक्ट्रॉन लौट के आएगा प्रारंभिक ऊर्जा स्तर में, तो लौटते समय क्या करेगा, इसने जो ऊर्जा अवशोषित की थी उतनी ही ऊर्जा को ये यहाँ पे उत्सर्जित कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो स्पेक्ट्रम बनेगा, जो भी ऊर्जा उत्सर्जन हो रहा है, ये जो स्पेक्ट्रम बनता है, इसी की सहायता से दोस्तों ये भिन्न भिन्न ऊर्जा स्तरों की हम ऊर्जा ज्ञात करते हैं। तो यानी स्पेक्ट्रम में क्या पता लग रहा है आपको, क्वांटीकृत ऊर्जा स्तरों की उपस्थिति का ज्ञान होता है। ठीक है, कि जो हमारा परमाणु है उसमें जो भी ऊर्जा स्तर हैं उनकी सभी की ऊर्जाएँ क्या हैं, क्वांटीकृत होती हैं। क्योंकि हमें पता है कि एनथ ऊर्जा स्तर की जो ऊर्जा है उसका सूत्र क्या होता है, माइनस का तेरह दशमलव छः बटे एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यहाँ पे एन क्या है, एक पूर्णांक संख्या है। तो इसी पूर्णांक संख्या से गुणा या भाग करने को हम कहते हैं कि जो हमारी जो भी फिजिकल क्वांटिटी है या फिर या जो भी भौतिक राशि है वो क्या हो गई, क्वांटीकृत हो गई। ठीक है, तो यानी यहाँ पे हाइड्रो H-स्पेक्ट्रम क्या बताता है, क्वांटीकृत ऊर्जा स्तरों की उपस्थिति को व्यक्त करता है। तो इसे मैं लिख दे रहा हूँ, H-स्पेक्ट्रम एक उत्सर्जन स्पेक्ट्रम है। ठीक है, और यहाँ H परमाणु में उपस्थित और यह H परमाणु में उपस्थित विभिन्न क्वांटीकृत ऊर्जा स्तरों की उपस्थिति को दर्शाता है। ये हमारे प्रश्न का उत्तर होगा। विकल्प देखते हैं तो पहले विकल्प में दे रखा हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत, ये गलत विकल्प है। दूसरे विकल्प में दे रखा है विवर्तन, ये भी गलत विकल्प है। तीसरे विकल्प में दे रखा है ध्रुवण, ये भी गलत विकल्प है। चौथे विकल्प में दे रखा है क्वांटीकृत ऊर्जा स्तरों की उपस्थिति, ये बिल्कुल सही विकल्प है। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।